तो आज इस वीडियो के अंदर हम आपको बताएंगे, आज इस वीडियो के अंदर हम आपको सिखाएंगे, अगर आप अपने फ़ोन में Snapchat का अकाउंट परमानेंट के लिए आप डिलीट करना चाहते हैं तो आप कैसे डिलीट करेंगे। जैसे कि आपके पास Snapchat का दो अकाउंट है या आपके पास दो आईडी है और उनमें से आप एक आईडी को डिलीट करना चाहते हैं, Snapchat का अकाउंट आप हमेशा के लिए डिलीट करना चाहते हैं तो आप कैसे डिलीट करेंगे। इस वीडियो को आप ध्यान से देख लीजिए। इस वीडियो के अंदर हम आपको डिटेल्स में स्टेप बाय स्टेप बताएंगे कि आखिरकार Snapchat का अकाउंट कैसे डिलीट करते हैं। जैसे कि मान लीजिए हमारे पास ये Snapchat है और अपने Snapchat का हम अकाउंट यहाँ पर डिलीट करना चाहते हैं। ये हमारा Snapchat है और इसका अकाउंट हमें डिलीट करना है, तो कैसे हम डिलीट कर पाएंगे इस वीडियो के अंदर डिटेल्स में हम आपको बताने वाले हैं। इसके लिए आपको क्या करना होगा, अगर आप अपने Snapchat को यहाँ से ओपन करेंगे और यहाँ पर आप देखेंगे तो आपको कहीं पर भी नहीं मिलेगा आपको डिलीट करने का सेटिंग। इसके लिए आपको क्या करना है कि आपको यहाँ से बैक आना है। बैक आने के बाद आपको अपने फ़ोन में आपको कोई भी एक ब्राउज़र ओपन करना होगा। तो हम यहाँ से ब्राउज़र को ओपन करेंगे। जैसे आप ब्राउज़र को ओपन करते हैं इस तरीके से आपका ब्राउज़र ओपन हो जाएगा। यहाँ पर आपको सर्च बार पर क्लिक करना है। यहाँ पर आपको सर्च कर लेना है Snapchat और लॉगिन। जैसे आप सर्च करेंगे आपके सामने आ जाएगा लॉगिन Snapchat. आप इस पर क्लिक करिए। जैसे आप इस पर क्लिक करेंगे थोड़ा सा आप वेट करिए। जैसे आप थोड़ा सा इंतज़ार करेंगे आपके सामने एक नया पेज आ जाएगा लॉगिन करने का। तो जैसा कि आप देख सकते हैं कि हमारे सामने इस तरीके से आ चुका है। हमें यहाँ पर लॉगिन करने का पेज मिल जाएगा। अगर नहीं मिलता है तो यहाँ पर आपको देखने को मिलेगा, तो आप इस पर क्लिक करिए। क्लिक करने के बाद यहाँ पर आप देखेंगे कि हमारा पहले से लॉगिन है। तो सबसे पहले हम लॉग आउट पर क्लिक करेंगे। जैसे हम इस पर क्लिक करते हैं, क्लिक करने के बाद हमारा अकाउंट यहाँ से लॉग आउट हो जाएगा। आपके सामने इस तरीके से पेज आएगा। यहाँ पर आपको देखने को मिलेगा यूजर या ईमेल और आपको पासवर्ड। तो यहाँ पर आपको अपना यूजर आईडी और पासवर्ड आपको डाल देना है और उसके बाद यहाँ से आपको लॉगिन करना है। अगर आपका पासवर्ड आपको नहीं पता है तो आप यहाँ से एक नया भी बना सकते हैं। तो हम यहाँ पर अपना ईमेल आईडी डाल देते हैं। तो हम यहाँ पर क्लिक करेंगे और क्लिक करने के बाद हम यहाँ पर अपना ईमेल डाल देते हैं। जैसे हम ईमेल डाल देते हैं, आप अपना यहाँ पर यूजर नेम भी डाल सकते हैं। तो हम यहाँ पर अपना ईमेल डालेंगे और जो हमारे Snapchat का पासवर्ड है वो हम यहाँ पर पासवर्ड को फिलअप करेंगे। मैंने यहाँ पर पासवर्ड फिलअप कर दिया है। उसके बाद यहाँ पर आपको मिल जाएगा लॉगिन। आप लॉगिन पर क्लिक करिए। जैसे आप लॉगिन पर क्लिक करेंगे थोड़ा सा आपको वेट करना होगा और जैसे आप थोड़ा सा वेट करेंगे आपके मोबाइल नंबर पर एक कोड आएगा। वो कोड आपको यहाँ पर डालना पड़ेगा, वेरिफिकेशन कोड होगा। तो हमारे मोबाइल नंबर पर आ चुका है, आया है छब्बीस पंद्रह इकतीस। हम इस पर क्लिक करेंगे, यहाँ पर डालेंगे छब्बीस पंद्रह और इकतीस और यहाँ से हम सबमिट करेंगे। जैसे हम सबमिट करेंगे उसके बाद हमारा जो आईडी होगा हमारे ब्राउज़र के अंदर लॉगिन हो जाएगा। जैसा कि आप यहाँ पर देख सकते हैं कि हमारा जो आईडी है वो ब्राउज़र के अंदर लॉगिन हो चुका है। आप इसे यहाँ से रेफरेंस करेंगे।
जैसे आप रेफरेंस करते हैं आपके सामने एक नया पेज आ जाएगा। अगर नहीं आता है तो आपको यहाँ पर क्या करना है, हो सकता है कि अगर आपके सामने इस तरीके से पेज आ जाता है तो आपको ओपन इन Snapchat पर क्लिक कर देना है। जैसे आप इस पर क्लिक करेंगे, क्लिक करने के बाद इस तरीके से पेज आएगा। यहाँ पर मिलेगा थ्री डॉट, आप इस पर क्लिक करिए। इस पर क्लिक करने के बाद आपको होम पर क्लिक करना है। जैसे आप होम पर क्लिक करेंगे इस तरीके से आपके सामने पेज ओपन हो जाएगा। यहाँ पर मिल जाएगा थ्री डॉट, आप इस पर क्लिक करिए। इस पर क्लिक करने के बाद नीचे आइए, यहाँ पर मिल जाएगा Snapchat, आप इस पर क्लिक करिए। जैसे आप इस पर क्लिक करेंगे यहाँ पर आ जाएगा अकाउंट्स, आप इस पर क्लिक करिए। जैसे आप इस पर क्लिक करेंगे आपके सामने इस तरीके से पेज आ जाएगा। नहीं तो आपका यही पेज आपका जैसे ही आप लॉगिन करेंगे आपके सामने पहले ही यहाँ पर यही पेज आ जाएगा। नहीं आता है तो इस तरीके से आप इस पेज पर आ सकते हैं। उसके बाद यहाँ पर मिल जाएगा डिलीट माई अकाउंट, आप इस पर क्लिक करिए। जैसे आप इस पर क्लिक करेंगे उसके बाद आपके सामने एक नेक्स्ट पेज ओपन हो जाएगा। यहाँ पर आप देखेंगे कि आपके सामने कुछ इस तरीके से पेज आ चुका है, जैसा कि आपको यहाँ पर देखने को मिल रहा होगा। यहाँ पर आपको देखने को मिल रहा होगा, जैसे कि हम आपको दिखाते हैं कि यहाँ पर आपको मिल रहा होगा, इसने यहाँ पर हमारा यूजर नेम है, यहाँ पर आपको बोला जाएगा पासवर्ड, तो यहाँ पर आपको अपना पासवर्ड डालना होगा। तो इस पर हम क्लिक करेंगे, जो हमारे इंस्टा यानी कि Snapchat का पासवर्ड है वो हम यहाँ पर डाल देते हैं। जैसे आप यहाँ पर पासवर्ड डाल देंगे उसके बाद कंटिन्यू कर देना है। जैसे आप कंटिन्यू करेंगे थोड़ा सा आपको वेट करना होगा, आपके सामने आ जाएगा अकाउंट डीएक्टिवेटेड। उसके बाद थोड़ा सा नीचे आना है। जैसे आप थोड़ा सा नीचे आएंगे यहाँ पर आपको बता दिया जाएगा कि आपका अकाउंट पूरी तरीके से डीएक्टिवेट हो चुका है। यहाँ पर आपको बताया जाएगा your Snapchat account will be deactivate और आपके पास एक नोटिफिकेशन आ जाएगा, जैसे कि हमारे मेल पर आ चुका है। इस पर हम क्लिक करेंगे। इस पर क्लिक करने के बाद इसमें आपको बताया गया है, यहाँ पर देखने को मिलेगा डियर हमारा नेम है, यहाँ पर आपको बताया गया है जैसा कि आप देख सकते हैं, इसमें आपको बताया गया है here a confirmation that you have choose the delete your Snapchat account और आपका यूजर नेम। और यहाँ पर आपको बताया गया है कि आपका ये अकाउंट 30 दिनों के लिए अभी डीएक्टिवेट रहेगा, यानी कि किसी को देखने को नहीं मिलेगा, और 30 दिनों के बाद आपका ये हमेशा के लिए परमानेंट के लिए डिलीट हो जाएगा। तो ये होता है आसान तरीका जहां से आप अपने Snapchat का अकाउंट आप डिलीट कर सकते हैं। इसमें आपको कोई भी यहां से प्रॉब्लम नहीं होगी। तो इस तरीके से आप डिलीट कर सकते हैं, आपको पता चल गया होगा। तो मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। इस वीडियो के लिए इतना ही, और वीडियो पूरा देखने के लिए आपका बहुत बहुत धन्यवाद।